तो नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप लोगों का स्वागत है हमारे YouTube channel coin old is gold में। अभी तक आप लोगों ने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वो बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लें ताकि आने वाली वीडियो की जानकारी आपको सबसे पहले मिले। और दोस्तों इस वीडियो को शेयर जरूर कीजिए। शेयर करने के लिए मैं इसलिए कहता हूँ, जो कोइन मैं आपको अपनी वीडियो में दिखाता हूँ आपके पास है तो अच्छी बात है, आपके पास क्या पता ना हो तो आपके यार दोस्तों के पास हो, आपके रिश्तेदारों के पास हो, इसलिए ये वीडियो उनको भी शेयर कीजिए, उनको भी पता लगना चाहिए कि कौन सा कॉइन क्या वैल्यू रखता है। और दोस्तों 2024 की कॉइन बुक अवेलेबल है, आप में से किसी को भी चाहिए हो तो नीचे कमेंट करके बता देना, मैं आपको रीजनेबल रेट पर कॉइन बुक दिलवा दूंगा। और आपको अपने सिक्कों से रिलेटेड, अपने नोट से रिलेटेड, आपके पास दुनिया की कोई भी करेंसी है, पुरानी मुगल काल की, ब्रिटिश काल की, रिपब्लिक इंडिया की, उसके बारे में कोई भी इंफॉर्मेशन चाहिए तो आप मेरे चैनल की मेंबरशिप ले सकते हैं। मेंबरशिप ज़्यादा महंगी नहीं है, सिर्फ दो सौ निन्यानवे रुपये की मेंबरशिप है एक महीने की, जिसमें मैं आपको 30 से 35 कॉइन के बारे में इंफॉर्मेशन दूंगा। तो दोस्तों जैसे कि आज आपने थंबनेल देख लिया होगा, आज हम बात करेंगे क्रॉस कॉइन के सभी सिक्कों के बारे में। मुझे काफ़ी दिनों से नीचे वीडियो में कमेंट पे आ रहे थे कि सर जो 2024 की कॉइन बुक आई है उसमें क्रॉस कॉइन का क्या रेट आया है, उसके ऊपर वीडियो बनाइए। तो आज मैं ये क्रॉस कॉइन के ऊपर वीडियो बनाने वाला हूँ, जिसमें मैं आपको सभी क्रॉस कॉइन की वैल्यू बताऊंगा, एक रुपये, दो रुपये, पाँच रुपये और दस रुपये के। उसमें मैं आपको बताऊंगा कि मार्केट में क्या वैल्यू चल रही है और किताब में क्या वैल्यू चल रही है। अब से दोस्तों हर वीडियो में मैं आपको यही बताया करूंगा कि मतलब जो इन्होंने कॉइन बुक वालों ने कॉइन बुक में जो रेट दिए हैं कॉइन के, वो काफ़ी कम दिए हैं और मार्केट में रेट जो चल रहे हैं वो काफ़ी ज़्यादा चल रहे हैं। तो यही आपको एनालिसिस करके पूरा दिखाऊंगा कि जो मार्केट रेट है वो अलग है और जो बुक रेट है वो अलग है। तो बिना किसी देरी के अब वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो पूरा एंड तक देखना, तभी आपको पता लगेगा कि कौन सा कॉइन का क्या रेट है, कौन से मिंट का है और कौन से ईयर का वो कॉइन है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे एक रुपए के इस क्रॉस कॉइन के बारे में जो आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं। पहले मैं आपको इसकी बेसिक इंफॉर्मेशन दे देता हूं। ये बनाया गया था 2004 से लेके 2006 के बीच में। मेटल स्टेनलेस स्टील है, वेट इसका अप्रोक्स 5 ग्राम है, साइज इसका 25 mm है, शेप इसकी गोल है। तो दोस्तों सबसे पहले हम बात करेंगे 2004 के क्रॉस कॉइन के बारे में, जो कि आता है रेयर की कैटेगरी में। मैं आपको इसकी कॉइन बुक की जो वैल्यू है वो भी बताऊंगा और मार्केट की वैल्यू भी बताऊंगा। तो ये सिर्फ एक मिनट से बनाया गया था 2004 में, बॉम्बे मिंट से। इसकी कीमत की बात करें वेरी फाइन कंडीशन में दोस्तों इसकी जो कीमत कॉइन बुक में दे रखी है वो पाँच सौ रुपये दे रखी है और एक्स्ट्रा फाइन कंडीशन में इसकी कीमत पंद्रह सौ रुपये दे रखी है और यूएनसी कंडीशन में पच्चीस सौ रुपये दे रखी है इस कॉइन की कीमत। लेकिन कीमत इससे बहुत अलग है। वेरी फाइन कंडीशन में इसकी जो कीमत है मार्केट में वो हजार रुपये है। एक्स्ट्रा फाइन कंडीशन में इसकी जो कीमत चल रही है वो चल रही है पच्चीस सौ रुपये और यूएनसी कंडीशन में दोस्तों ये सिक्का पैंतीस सौ से चार हजार रुपये के बीच में बिक रहा है। ये जो कीमत दे रखी है वो कम से कम दो हजार पंद्रह सौ रुपये कम है।
बुक में जो कीमत दे रखी है मार्केट के हिसाब से। तो आप देख लीजिए, अगर आपको अपने सिक्के सेल करने हो तो थोड़ा सोच समझ के करना। बुक एक जो होती है वो आपको एक इन्फॉर्मेशन देती है कि आपका कौन सा सिक्का रेयर है और कितने तक का बिक सकता है। एग्जैक्ट रेट जो होते हैं, मैंने अपनी पहली वीडियो में भी बताया था, जो एकदम सही रेट होते हैं वो आपको मार्केट में बैठा डीलर ही बता सकता है, बुक आपको नहीं बता सकती। अब बात करते हैं 2005 के कॉइन की। ये जो क्रॉस कॉइन है 2005 में, ये भी दोस्तों चार मिनटों से बनाए गए थे, बॉम्बे, कलकत्ता, हैदराबाद और नोएडा। इसमें दो कैटेगरी के कॉइन अब स्केयर की कैटेगरी में आ गए हैं। पहले कॉमन की कैटेगरी में थे चारों मिनट के, लेकिन अब दो मिनट के जो कॉइन है वो स्केयर की कैटेगरी में आ चुके हैं, बॉम्बे और नोएडा। कीमत की बात करें तो दो सौ रुपये आपको मिल सकते हैं यूएनसी कंडीशन में 2005 के। अब बात करते हैं 2006 के कॉइन के बारे में, जो एक ही मिनट से बनाया गया था, वो है नोएडा मिंट। स्केयर की कैटेगरी में पहले भी था, अभी भी ये स्केयर की कैटेगरी का कॉइन है। अगर इस कॉइन की हम कीमत की बात करें, यूएनसी कंडीशन में आपको ढाई सौ रुपये मिल जाएंगे इस कॉइन के। लेकिन चमचमाता हुआ सिक्का होना चाहिए जिसमें कोई दाग धब्बा ना हो, कोई निशान ना हो। दोस्तों वीडियो अच्छी लग रही है तो लाइक करना, चैनल पर नए जुड़े हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। अब हम बात करते हैं दो रुपए के क्रॉस कॉइन के बारे में। दोस्तों ये जो सिक्का आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं ये है दो रुपए का क्रॉस कॉइन। ये बनाया गया था 2005 से लेकर 2007 तक। मेटल स्टेनलेस स्टील है। वेट इसका 5.62 ग्राम है, साढ़े पाँच ग्राम इसका अप्रोक्स वेट है। साइज इसका 27 mm है, शेप इसकी गोल है। तो दोस्तों ये तीन साल में कॉइन बनाए गए थे, 2005, 2006, 2007। पहले बात करते हैं 2005 के कॉइन की। ये चार मिनटों से बनाए गए थे, बॉम्बे, कलकत्ता, हैदराबाद, नोएडा। चारों मिनट के कॉमन की कैटेगरी के कॉइन है। अगर यूएनसी कंडीशन में बात करें तो 50 से 60 रुपए एक कॉइन आपको दे सकता है। अगर इस कॉइन के पैकेट हो तो वो अच्छे रेट पे बिक जाएंगे। सील पैकेट एकदम आरबीआई से जो सील पैकेट आते हैं वो अच्छे रेट पे बिक सकते हैं। अब बात करते हैं 2006 के कॉइन की। दोस्तों ये तीन मिनटों से बनाए गए थे दो रुपए के, बॉम्बे, हैदराबाद, नोएडा। तीनों मिनट के कॉमन की कैटेगरी में है, लेकिन कीमत आपको मिल सकती है पचास से अस्सी रुपए यूएनसी कंडीशन में। अब बात करते हैं दोस्तों 2007 के कॉइन की। दो रुपए का 2007 का कॉइन है। ये कॉमन की कैटेगरी का जरूर कॉइन है, लेकिन इसमें कीमतें अलग अलग है। पहले तो नॉर्मल कीमत ही दे रखी थी, चालीस पचास रुपए एक कॉइन की दे रखी थी 2023 की बुक में। लेकिन जो अब की बार की बुक आई है उसमें बॉम्बे, कलकत्ता, हैदराबाद तीनों मिनट के कॉमन की कैटेगरी के कॉइन है 2007 के, लेकिन कीमतें अलग है। बॉम्बे के अगर आपकी बात करें, बॉम्बे मिंट के आपको मिल जाएंगे ढाई सौ रुपये, दो सौ से ढाई सौ रुपये आपको मिल सकते हैं यूएनसी कंडीशन में 2007 के दो रुपये के। और कलकत्ता के आपको सौ से डेढ़ सौ रुपये मिल जाएंगे। तीनों मिंट के तीनों रेट अलग हैं। चाहे तो आप अच्छे से रोक रोक के देख लीजिए वीडियो को या लिखना शुरू कर दीजिए। हैदराबाद मिंट के आपको पचास से अस्सी रुपये मिल सकते हैं 2007 के कॉइन के।
तीनों मिनट के मैंने कॉइन के रेट बता दिए। सबसे महंगा जो कॉइन है वो है बॉम्बे का 2007 का क्रॉस कॉइन, दो रुपए का बॉम्बे मिंट होना चाहिए। वो आपको अच्छे रेट दे सकता है, वो आपको 200 से 250 रुपए दे देगा यूएनसी कंडीशन में। अब बात करते हैं अगले कॉइन की। यह है दस रुपए का क्रॉस कॉइन का सिक्का जो आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं। तो दोस्तों इस कॉइन के बारे में भी बहुत दिनों से चर्चा चल रही थी कि क्या रेट आए हैं 2005 के क्रॉस कॉइन के। तो पहले मैं आपको इस दस रुपए की बेसिक जानकारी दे देता हूं। ये बनाए गए थे 2005 से लेके 2007 तक। मेटल बी मेटल है, निकल ब्रॉन्ज। वेट इसका 7.71 ग्राम है, साइज इसका 27 mm है, शेप इसकी गोल है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे 2005 के इस दस रुपए के बारे में। दोस्तों ये सिर्फ नोएडा मिंट से बनाया गया था। कीमत की बात करें, किताब के हिसाब से अगर इसकी कीमत देखी जाए तो पहले मैं आपको वो बता देता हूँ। वेरी फाइन कंडीशन में इसकी साढ़े सात सौ रुपये दे रखी है किताब में। एक्स्ट्रा फाइन कंडीशन में बारह सौ रुपये, यूएनसी कंडीशन में पच्चीस सौ रुपये। तो ये जो मैंने बताई ये है बुक की वैल्यू। अब इसकी एग्जैक्ट वैल्यू बताता हूँ जो मार्केट में चल रही है कॉइन की। वो चल रही है वेरी फाइन कंडीशन में बारह सौ रुपये, एक्स्ट्रा फाइन कंडीशन में दो हज़ार रुपये और यूएनसी कंडीशन में बत्तीस सौ रुपये से लेके पैंतीस सौ रुपये। ये है मार्केट वैल्यू। और बुक की वैल्यू, मार्केट वैल्यू मैंने आपको दोनों बता दी, तो आप देख सकते हैं कितना फर्क है। तो अब जो बात करते हैं वो करते हैं 2006 के कॉइन की, दस रुपए के क्रॉस कॉइन की, जो कॉमन की कैटेगरी का कॉइन है नोएडा मिंट का, उसके आपको कोई वैल्यू नहीं मिलेगी। लेकिन 2007 का जो दस रुपए का क्रॉस कॉइन है वो आता है स्केयर की कैटेगरी में, नोएडा मिंट का कॉइन है ये, आप देख लीजिए 2007 का। इसकी जो वैल्यू है स्केयर कैटेगरी में, किताब में तो सौ रुपए दे रखी है, अगर मार्केट में आप सेल करेंगे अच्छी कंडीशन में, देख लीजिए पहले कंडीशन मैं आपको बताता हूँ, कंडीशन कॉइन की अच्छी होनी चाहिए तभी वो कॉइन अच्छे रेटों पे सेल होते हैं। वो उसको आपको मिल जाएंगे 2007 के दो सौ रुपए से लेके ढाई सौ रुपए आपको मिल जाएंगे स्केयर कैटेगरी में नोएडा मिंट के। तो दोस्तों जो भी मैंने आज आपको वैल्यू बताई है क्रॉस कॉइन की, वो आप अपने पास देख लीजिए। आपके पास बहुत सारे क्रॉस कॉइन है, एक रुपए के, दो रुपए के, दस रुपए के, तो उनमें ये कॉइन तलाश कर लीजिए और आपको बेचने हो तो आप मुझसे संपर्क कर सकते हैं। रेयर कैटेगरी के कॉइन मैं आपसे खरीद लूंगा। ठीक है दोस्तों, बाकी मैं टाइम टाइम पे आपको बताता रहता हूँ एग्जीबिशन कहाँ लगेगी और आप कहाँ जाके ये कॉइन सेल कर सकते हैं।
दोस्तों वीडियो अच्छी लगी लाइक कर देना, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मैं आपके लिए रोज़ ऐसी नॉलेजेबल और इंटरेस्टिंग वीडियो लाता रहता हूं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।